श्री गनेशाय नमा हेलो फ्रेंड्स वेलकम बाक टू माई चैनल आज जिस टॉपिक पे मैं वीडियो बना रही हूँ वो आपका MHI 101 यूनिट 20 पे है डिबेट्स ओन फुडिलिजम पिछले वीडियो में जो टॉपिक्स हमने कवर किये थे वो था आपका introduction और early formulations आज जिस टॉपिक पे मैंने वीडियो बनाया है वो होई आपका पेरिनी थीसिस और जो points हमें इसके अंडर याद रखने हैं वो है पेरिनी थीसिस वोज प्रोपाउंड़ बाई बेलगाईन हिस्टोरियन हेंडरी पेरिनी पेरिनी नेगोड़ देल किसे हैं पेरिनी आपका है पेरिनी अप्रोपली थीसिस्टोरियन थीसिसरे पोज़ाज every च्रै। ने पेरिनी थाजस्तर प्रोंगराइन आपका पार्यनी थेस्टोरियोन इमकाई Leia the view that Germanic barbarians had caused the Roman Empire to end and he challenged the notion that the end of the Roman Empire should be equated with the end of the office of emperor in Europe which occurred in 476 AD. According to Perini, the real break in Roman history occurred in the 8th century as a result of Arab expansion. Perini used statistical data regarding trade practices in support of his thesis. His argument was based on the disappearance from Western Europe of items that had to come from outside. Though Perini's thesis did not entirely convince all historians but provided new tools for understanding the period of early middle age in Europe. तो students, आज जो टॉपिक हमने डिस्कुस किया आपका वो है Perini thesis और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजे, शेर कीजे, सब्सक्राइब कीजे, बेल आइकन को दबाईए ताकि जब भी मैं कोई लेटिस वीडियो डालू तो इसकी नो तो आप मुझे मेरे WhatsApp नमबर पर कॉइंटाक्ट कर सकते हैं, आपको सिर्फ मेसेज करना है, कॉल नहीं करना है आज हमने इस चाप्टर का पैरिनी थीसिस भी कंप्लीट कर लिया है, नेक्स वीडियो में मैं इसी चाप्टर से रिलेटेड आप लोगों को और भी वीडियो दूँगी, आज के लिए बस इतना ही था, नेक्स वीडियो तक, बाई